हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज की इस वीडियो में मैं आपको DTH का remote सही करना सिखाऊंगा कि आप उसको घर पर किस प्रकार सही कर सकते हैं। देखिए, remote आपके पास किसी भी कंपनी का हो, चाहे किसी भी कोई भी कंपनी हो, LED का हो, चाहे किसी भी चीज़ का हो, आप उसको ये जो मैं मेथड बताऊंगा सेम उसी प्रकार आपको सही करना है। देखिए, मैं आपको देखिए आपको कैमरे में दिख रहा हो, देखिए इसकी बत यहाँ पे जो सेंसर लगा है ये ग्लो कर नहीं कर रहा, देखिए। और मैं ये सेंसर से भी आपको टेस्ट कर, देखिए देखिए ये नहीं ग्लो कर रहा, देखिए। अब देखिए ये हमारे पास सही remote है, देखिए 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 ये काम कर रहा और ये नहीं कर रहा, देखिए देखिए। अब हमें सबसे पहले तो इसकी हमें बैटरी को टेस्ट करना है। इसकी बैटरी में तो कोई प्रॉब्लम नहीं। सबसे पहले हम इसकी बैटरी को बाहर निकालते हैं और हम इसकी बैटरी को टेस्ट करते हैं, देखिए, क्योंकि कई बार क्या होता है हमारी बैटरी डिस्चार्ज हो जाती है, जिस वजह से जी देखिए आपको डीसी बीस वोल्ट की रेंज में रखना चाहिए, उसकी वजह से हमें देखिए ये पॉजिटिव है, देखिए एक पॉइंट फाइव वोल्ट, देखिए बिल्कुल सही है, क्योंकि ये एक पॉइंट फाइव वोल्ट का ही सेल होता है, बैटरी होती है। देखिए देखिए ये हमारी बैटरी बिल्कुल सही है। तो अब हमें इसको खोल कर ही देखना होगा इसमें क्या प्रॉब्लम है। देखिए सबसे पहले हमको यहाँ से देखिए इस तरह से, इस तरह देखिए बड़े आराम से यहाँ से ये बड़े आराम से खुल जाता है। देखिए देखिए इसको ऐसे खोला और अब हमें इसमें ये बैटरी लगानी है और हमें चेक करना है भी हमारे पीसीबी पे वोल्ट बन रहे हैं या नहीं। देखिए तीन वोल्ट के आसपास बनेंगे, देखिए तीन से ऊपर ही, देखिए तीन पॉइंट बीस, देखिए बिल्कुल सही है। इसका मतलब ये हमारे बैटरी बिल्कुल सही है और यहाँ पे वोल्टेज भी बिल्कुल सही आ रहे हैं। तो अब हमें इसको बैटरी को बाहर निकालते हैं। बैटरी को बाहर निकाला, देखिए, और अब हम इस पीसीबी को, कई बार क्या होता है कि हमारे जो यहाँ से बैटरी है वो लीकेज हो जाती है, बैटरी हमारी लीकेज हो जाती है और इस वजह से हमारे यहाँ कार्बन जम जाता है। देखिए इस पर, पर कोई नहीं है, बिल्कुल साफ़ है। देखिए इस पर कोई भी कार्बन नहीं है। कार्बन होगी तो आपको उसको साफ़ करना है और फिर उसमें बैटरी लगाना है, remote चल जाएगा। देखिए और देखिए, और इसमें जो फॉल्ट आते हैं मैं आपको मेन मेन फॉल्ट बताता हूँ जिसमें क्या फॉल्ट आता है। देखिए सबसे पहले तो आपका ये कई बार क्या होता है remote गिर जाता है, जिस वजह से आपको यहाँ से ये दो कनेक्टर हैं बैटरी के, यहाँ से ड्राई शोल्डर हो जाता है, दो तो पार्ट देखिए। और एक ये सेंसर देखिए, ये सेंसर हमारा टूटा हुआ देखिए, दिख रहा हो, देखिए देखिए देखिए, ये हमारा सेंसर टूटा हुआ है। और ये अगर कई बार सेंसर ख़राब हो जाए तो आप सेंसर को भी चेंज कर सकते हो, ये सेंसर है। सबसे पहले तो हम इसको शोल्डरिंग करेंगे, उसके बाद टेस्ट करेंगे भी ये remote चलता है या नहीं। अगर उसके बाद भी remote नहीं चला तो हम इसका ये सेंसर चेंज करेंगे। देखिए, सबसे पहले तो हमें इसको शोल्डरिंग करना है। देखिए, शोल्डरिंग आयरन से हमें शोल्डरिंग करना है। देखिए, हमें शोल्डरिंग करना है। हम शोल्डरिंग अच्छी तरह से करेंगे जिससे कि ये दोबारा प्रॉब्लम ना बने। हम शोल्डरिंग इस पर अच्छी तरह से करें। देखिए, ये क्या है, कई बार हमारा remote नीचे गिर जाता है, जिस वजह से ये प्रॉब्लम आती है। देखिए देखिए हमने इसको शोल्डरिंग देखिए बिल्कुल अच्छी तरह। और इसमें एक प्रॉब्लम और आती है, कई बार क्या होता है, इस पर जो कार्बन जम जाती है, आप उसको कॉटन या कॉपर कॉटन और पेट्रोल की सहायता से उसके साफ़ कर सकते हैं। इसको भी आप साफ़ कर सकते हैं, क्योंकि इसमें ज़्यादातर कार्बन वगैरह जम जाती है, तो आपका remote बिल्कुल परफेक्ट काम करेगा। और देखिए, हमें उसको जिस जिस प्रकार हमने खोला उसी तरह से हमको इसको फिट करना। देखिए, यहाँ से ये इस तरह से हमने फिट किया और ये हमारा देखिए, इसको भी हमें इस तरह से देखिए यहाँ से हमने देखिए ये हमारा फिटिंग हो चुका है। देखिए दोस्तों, आपका कोई भी remote हो, सब में जो मैंने बताया है वही प्रॉब्लम होती है और आप उसी तरह ठीक कर सकते हो। देखिए देखिए अब आपको मैं दिखाता हूँ कैमरा देख कर। देखिए देखिए वर्किंग कर। देखिए अब मैं आपको टेस्ट से देखिए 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 वही remote है दोस्तों जो हमारे पास ख़राब था। देखिए बिल्कुल सही काम कर। देखिए देखिए तो दोस्तों, आपने कोई भी remote हो आप उसी प्रकार से सही कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।